जहां तक आपने Korona Virus की बात की तो यह सही है कि बहुत से लोग इसे लेकर बहुत चिन्ता में हैं मैं समझता हूँ इसमें आपकी और हमारी हम सब की सतर्ता बहुत महत्वपून है चाहे केंद्र सरकार हो या हमारी तमाम राज्य सरकारे हो या मुनिसिपालिटी हो ग्राम पंचायत हो सभी इस मामले को लेकर उचीत इंतजाम और देखरेग में जुटे हुए है हमारे पास कुशल डॉक्टर और मेडिकल स्टाप भी है सौंसादन भी है और जागरुक आप जैसे अनेक नागरिक भी है हमें बस अपनी सावधानियों में कोई कमी नहीं आनी देनी चाहिए और ये भी समझ लेना चाहिए कि सावधानिया क्या है बड़ी बड़ी बाते नहीं है जी ये अलग-अलग माद्यों में से आपको साइद पता भी चलता होगा लेकिन हम सुनते हैं एक कान से दूसरे कान से निकाल देते हैं मैं फिर से एक बार जब आपने मुझे पूछा है तो मोका ले लेता हूँ और आपके माद्यम से देश के सभी नागरिकों के लिए वो सारी बाते मैं दोहरा रहा हूँ और मैं कहता हूँ का आप भी याद रखिए और हर स्कूल में कॉलेज में सब जगा पर बताईए देखिए क्या करना है एक तो हमें बीना जरूरत के कहीं इकठा होने से बचना होगा और दूसरा हमें बार बार जितना हो सके अपने हाथ धोते रहना चाहिए और बराबर सफाई करनी चाहिए अपने चेहरे को अपने नाक और अपने मूँ को बार बार चूने की हमारी जो आदत है अब थोड़ा उस आदल को बदलना होगा जितना हो सके इस आदत को हमें कंट्रोल करना है और धूले हुए हाथों से ही अपने मूँ को टच करना चाहिए जानकारों का कहना ये है कि ये खांसते या छिंकते समय जो छीटे निकलते हैं सांस के साथ ऐसे छोटे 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 बिंदू निकलते दिखते भी नहीं है उसमें जो भी संपर्ग में आता है उसे ये फैलता है ऐसे में जिस भी चीज पर ये छीटे गिरते हैं उसमें ये वायरस कई दिनों तक जिवित रह सकता है इसलिए बार बार साबुन से हाथ दोना बहुत जरूरी है एक और आदत हमें जरूर डालनी है अगर खांसी और छीख हमें आती है तो कोशिश यही करनी है कि दूसरों पर इसके छीटे न पड़े और जो कपड़ा या रुमाल हमने छीखने के समय इस्तिमाल किया होता है उसे भी दूसरों के संपर्ग में न आने दे साथियों जिन जिन लोगों को ये संक्रमन हुआ है उनको तो जरूरी निग्रानी में रखा ही जा रहा है पूरे वाच में रखा जाता है लेकिन अगर किसी साथि को शक होता है कि वो किसी संक्रमित साथि के संपर्ग में आया है तो उसको बहुत गवराने की जरूरत नहीं है अपने मूँ को मास्क से ढंक करके या किसी बड़े कपड़े से ढंक करके सबसे पहला काम करना चाहिए किसी नद्दी की अस्पताल में चेक कर वा लिजी यह बहुत जरूरी है परिवार में जो बाकी लोग होते हैं उनको भी इन्फेक्शन होने की आशनका ज़्यादा होती है ऐसे में उनको भी जरूरी टेस्ट करा लेने चाहिए ऐसे साथियों को मास्क भी पहनने चाहिए ग्लव्ज भी पहनने चाहिए और दूसरों से कुछ दूरी बना करके रहना चाहिए मास्क पहनना है या नहीं पहनना है इसे लेकर जानकारों की अलग अलग राय है लेकिन ध्यान यहीं रखना है कि खांसते या च्षिंकते समय जो हवा निकलती है उसके साथ जो छोटे छोटे बारिक ड्रॉप निकलते हैं ड्रॉप्लेट्स वो दूसरों पर न जाएं वैसे मास्क पहनते समय भी एक चीज ध्यान रखनी है मास्क को एड्जेस करते हमारा हाथ बार-बार मुँवर को छूता है इससे बचाव की जगह इंफेक्शन फैलने की आशनका बढ़ जाती है के साथ यो ऐसे समय में के अप्फाएं भी तेजी से फैलती हैं और कोई कहता यह नहीं खाना है वह नहीं करना है उल्म यह चुछ लोग चार नईच चीजे लेकर के आ जाएंगे कि ये खाने से केरोना वायरस से बचा जा सकता हैं, ढीकना करने से बचा जा सकता हैं, मेरी सभी देश्वास्य प्रार्थना है, महर्बानी करके इन अफ्वावों से भी बचना है, आपको कुछ भी लगता है, जो भी करें, अपने डॉक्टर की सलह से ही करें, हम स्वयम डॉक्टर न बढ़ जाए और हाँ पूरी दुनिया आजकल नमस्ते की आदट डाल रही है अगर किसी कारण से हमने यह आदत छोड़ दी है तो हम भी हाथ मिलाने के बजाएं इस आदत को फिर से डालने का भी मैं समयता यह उत्तम समय है नमस्ते करके ही एक दूसरे को ग्रीट करना चाहिए तो मिदे विष्वास है कि छोटी छोटी बाते है खाए हैं कि शाए डॉक्तर लोग आपको यही बताएंगे आप भी सबको यही बताइए राओने डरने की जरुत नहीं है अफ़द फलाने की जरुत नहीं है बस इतनी सीद्वी चिंता करनी है